हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि वैकेंसी जो है काफ़ी बड़ी संख्या में आंगनवाड़ी में आएगी, तो वैकेंसी आ चुकी है। Anganwaadi bharti 2024-25 पदों की संख्या है 23,742। जिलेवार जो है इसमें ट्वेल्थ पास कैंडिडेट आवेदन कर सकती हैं, केवल महिला कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगी, कोई परीक्षा नहीं होगी, निःशुल्क आवेदन करना है, कोई फीस नहीं देनी है। आयु योग्यता चयन दोबारा से जो है नोटिफिकेशन में हम देख लेंगे स्टेप बाय स्टेप क्या कहा गया है, सारी चीज़ें ताकि आप लोगों की क्लियर हो सके, ठीक है। और पहले जिलेवार जो है वैकेंसी पहले भी आई थी और अब लगातार जो है अलग-अलग डेट से है, तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आए, आंगनवाड़ी रिक्रूटमेंट 2024 हमीरपुर से वैकेंसी है और इसमें लास्ट डेट जो है वो 15 अक्टूबर 2024 है। अमेठी से वैकेंसी है 17 अक्टूबर 2024, वाराणसी से वैकेंसी है 25 अक्टूबर 2024, कन्नौज से है 17 अक्टूबर। ये लास्ट डेट है तो बिल्कुल ध्यान में रखनी है जो भी आवेदन करने के इच्छुक हैं, ठीक है। वाराणसी से है 25 अक्टूबर 2024, कन्नौज से है 17 अक्टूबर, झांसी में 17 अक्टूबर, महोबा में 21 अक्टूबर, संत कबीर नगर में 19 अक्टूबर। तो अभी जो है पहले भी फिल की गई थी और जिलेवार जो है वो लगातार आएगी। तो इसमें आप देख सकते हैं कि 7 जिलों से जो है फ़िलहाल जारी हो गई है। तो जो भी कैंडिडेट आवेदन कर सकेंगी, जो भी कंडीशन इसमें पूछी गई है इसे पूरा करेंगी, तो बिल्कुल इसमें आवेदन करें, ठीक है। आगे भी आएगी, आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताई जाएगी, जैसे जैसे ये जारी होती जाएगी आप लोगों तक सूचना पहुंचती जाएगी। कंडीशन जो है क्या लिखी गई है, थोड़ा सा नीचे अगर आप आएंगे तो यहाँ पर चार चीज़ें तो इन्होंने बिल्कुल यहाँ पर ही इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बता दिए हैं कि आवेदिका द्वारा आवेदित पद से संबंधित निर्देश निर्देशानुसार अभिलेख अपलोड किए जाएं, यानी कि अपने जो भी डॉक्यूमेंट हैं वो आप लोग बिल्कुल सही यहाँ पर अपलोड करेंगे। आवेदिका अपने निवास स्थान की ग्राम पंचायत की ग्रामीण क्षेत्र की या फिर शहरी क्षेत्र में वार्ड के में आवेदन करने के ही पात्र होंगे। तो यहाँ पर जो है आप जिस वार्ड की है, शहरी क्षेत्र की अगर, और जिस ग्राम पंचायत की अगर ग्रामीण क्षेत्र की है, तो वहीं पर आवेदन कर सकेंगे, दूसरे में नहीं। किसी ग्राम पंचायत या ग्राम सभा में किसी श्रेणी में पात्र अभ्यर्थी उपलब्ध न होने पर संबंधित न्याय पंचायत में से नियमानुसार चयन किया जाएगा। यदि किसी आवेदिका द्वारा कोई तथ्य, अभिलेख फर्जी ये सब पाए जाते हैं या कोई छुपाया जाता है तो फिर उनके विरुद्ध जो है कार्रवाई होगी। अब जो है एक मैं आप लोगों को पढ़ के बता देती हूँ कि इसमें क्या कहा गया है। हमीरपुर की ही देख लेते हैं सबसे पहले कि आंगनवाड़ी के रिक्त पदों पर जो भर्ती है बिल्कुल फ्रेश नोटिफिकेशन है और ये सारे पद जो है भरे जाएंगे जितने भी मैंने आप लोगों को बताए हैं। 20,000 से भी अधिक पद हैं। पहले जो 21 मार्च 2023 को जो वैकेंसी आई थी तो उसमें जो है कई जिलों से वैकेंसी नहीं जारी की गई, तो अब जो है इनको सख्त इनके लिए ऑर्डर है कि वैकेंसी जारी हो। तो इसमें जो है आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री के रिक्त पदों का विवरण है, केवल हमीरपुर में 164 वैकेंसी है, ठीक है। दोबारा से जो है निर्देश पढ़ लेंगे। एक तो महिला अभ्यर्थी ही इसमें पात्र होंगे, आवेदन केवल ऑनलाइन ये जो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है तो आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इस पर क्लिक करेंगे और डायरेक्ट यहाँ पर आ सकते हैं। ठीक है, आप जिस भी ज़िले की हैं तो आप लोग आवेदन करें। आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री के लिए न्यूनतम योग्यता जो है केवल ट्वेल्थ पास मांगी गई है। इंटरमीडिएट एवं स्नातक के अंकों को मेरिट सूची में सम्मिलित किया जाएगा। तो जैसे कि जिसने ट्वेल्थ किया है तो ट्वेल्थ के ही अंक जुड़ेंगे, लेकिन जिसने ग्रेजुएशन किया हुआ है, मास्टर डिग्री किया हुआ है, तो उस सबका जो है फ़ायदा उनको मिलने वाला है, क्योंकि मेरिट के आधार पर ही सिलेक्शन रहेगा, कोई एग्जाम इंटरव्यू नहीं होगा। आवेदिका को रिक्त पद की ग्राम पंचायत या वार्ड का निवासी होना आवश्यक है, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। विधवा, तलाकशुदा, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले अभ्यर्थी को चयन में जो है यहाँ पर वरीयता दी जाएगी। ठीक है, और हमीरपुर में अगर आप आवेदन करते हैं तो लास्ट डेट तो आप लोगों को बता ही दी है, इसमें पंद्रह अक्टूबर 2024 है। उपरोक्त पदों की अर्हता, आवेदन की प्रक्रिया और विस्तृत जानकारी के लिए वेबसाइट का अवलोकन करते रहेंगे। और बाकी जो है यहाँ पर आयु सीमा देखें, न्यूनतम 18 से 35 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, चयन की प्रक्रिया पूर्वतः मेरिट पर आधारित पारदर्शी तरीके से ही होगी। तो ये पूरा मैंने आप लोगों को पढ़ के बता दिया है। बाकी जो है, जैसे कि कोई कैंडिडेट वाराणसी के, कन्नौज के, झांसी के, तो बस इस पर ही क्लिक कर लेंगे और ये नोटिफिकेशन आपके सामने आ जाएगा। पूरा आपको अच्छे तरीके से पढ़ लेना है और फिर जो है आप आवेदन कर सकती हैं। ठीक है, वैकेंसी जो है जारी की गई है, ये देखिए ओपन हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा वेट कर लेंगे। तो इसमें जो है, इसमें वैकेंसी 290 है। ठीक है, केवल महिला कैंडिडेट ही आवेदन कर सकती हैं। तो लास्ट डेट जो है आप देख लें और समय पर जो आवेदन करते हैं। गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश से जो है ये वैकेंसी है। अभी और भी जो है ज़िले से वैकेंसी आएगी, अगर आपका ज़िला नहीं है तो आप वेट करें और आप लोगों के लिए फिर से वीडियो बना दिया जाएगा। इनके अलावा और भी ज़िलों से वैकेंसी आती है तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें यदि आप सरकारी प्राइवेट जॉब सर्च कर रहे हैं, स्पेशली शिक्षक भर्ती के जो भी विज्ञापन जारी होते हैं आप लोगों को सूचना समय पर दी जाती है। Thank you.